ये अभी सुबह के साढ़े पाँच का टाइम है, ऐसा लग रहा है कि काफ़ी टाइम हो चुका है, पर नहीं, सुबह का साढ़े पाँच का ही है। तो इतने में मैं इनके लिए जल्दी से नाश्ता भी बना के तैयार कर दी और ये डब्बा भी मैंने लगा दिया है। तो हेलो, गुड morning. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी सुबह के काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, एकदम सुबह में नहीं है, साढ़े दस बज रहे हैं और मैं सुबह में उठी थी पाँच बजे, चाय नाश्ता साक्षी पापा को बना के दी और ये पी के चले गए, नाश्ता भी लेके गए। तो और मैं वापस फिर से सो गई और मैं जाके उठी साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ बजे उठी तो फिर अभी मैं नहा के सर धुल के बैठी हूँ। तो अभी जा रही हूँ खाना बनाने, एक बार नाश्ता हो गया और बच्चे लोग भी अपना नाश्ता वास्ता कर चुके हैं तो हमारा भी चाय नाश्ता हो गया है। अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने। हाँ। तो अभी मैं सब्ज़ी काट रही हूँ और ये बोड़ा है, आज मैं बनाऊँगी आलू और बोड़े की सब्ज़ी। और ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही टेस्टी रहती है। तो मैं आलू और बोड़े की सब्ज़ी बनाऊँगी और एक सब्ज़ी और मैं बनाऊँगी नेनुआ की। तो मैं साक्षी के लिए नेनुआ बनाऊँगी और हम तीनों जन के लिए आलू बोड़ा बनेगा। और उसके लिए नेनुआ क्यों बना रही हूँ, उसको जॉन्डिस हो चुका है तो और उसकी दवा भी चल रही है, पर क्या करूँ, खा लेती है सब्ज़ी। सब्ज़ी है, ऑयली चीज़ है, खा लेती है, पर डांट मुझे खानी पड़ती है। आज सुबह सुबह ही मुझे डांट खानी पड़ी और साक्षी के पापा से चिल्लाने लगे कि हाँ ध्यान नहीं दे रही हो। तो मैं आ गई हूँ सब्ज़ी कट करके किचन में। तो मैं अब सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ और मैं पहले नेनुआ की सब्ज़ी बना लेती हूँ साक्षी के लिए, फिर उसके बाद में मैं आलू बड़े की सब्ज़ी बनाऊँगी। और सारा टाइम मेरा किचन में ही चला जाता है सुबह का। तो ज़्यादातर मैं किचन में ही मेरा टाइम जाता है और किचन मेरा छोटा भी है तो काम भी जल्दी जल्दी नहीं हो पाता। तो मैं चल, चलिए आइए बनाते हैं बोड़े की सब्ज़ी। और इस बोड़े की सब्ज़ी में पूरा स्टार्टिंग से नहीं दिखा पाई। तेल डाल के मैंने आलू बोड़े को भून लिया है और मैं इसलिए पूरा नहीं दिखा पाई, स्टैंड भी रखने में दिक्कत हो जाती है, या तो मैं ही खड़ी हो जाऊँ या स्टैंड लग जाए तो इसलिए स्टैंड को मैं दूर ही रखती हूँ। गिरने का भी डर रहता है मोबाइल को। तो मैं फिर उससे वापस आप बता देती हूँ, मैंने तेल डाला है, फिर जीरा प्याज से तड़का दिया और आलू बोड़े को अच्छे से भुना है। बहुत ही ज़्यादा ही भुना है। आप देख सकते हो कढ़ाई में भी थोड़ा थोड़ा से प्याज लगा हुआ है। और फिर मैंने मसाले को डाल दिया, उसी के साथ में मैंने टमाटर डाल दिए, नमक भी डाल दिए। अच्छे से फिर भी मुझे भूनना है, इसको काफ़ी अच्छे से भूना है मैंने कि बहुत अच्छे से महक आने लगी इसमें। और मैंने सूखे मसाले डाले हैं। और फिर मसाले को मैंने, अगर आप ऐसे भी खाना चाहते तो ऐसे भी खा सकते हो, पराठा है रोटी के साथ में। पर बच्चे बच्चे क्या, साक्क्षी के तो साक्क्षी को खाना नहीं है, मैं और हार्दिक खाएँगे और इनके पापा को भी चावल नहीं जाएगा, तो इसलिए मैं इसमें पानी डाल के वापस से ग्रेवी ग्रेवी बनाऊँगी। तो मैंने इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाल दिया और ये सब्ज़ी पकेगी तो और थोड़ी हो जाएगी। और ये सब्ज़ी आज मैंने एकदम गाँव के स्टाइल में बनाया, गाँव के स्टाइल क्या, जैसे मेरी मम्मी बनाती थी, मैंने उसी तरीके बनाया। पहले गाँव में क्या करते थे सब्ज़ी भूनते थे, बाद में मसाला डालते थे, तो बस उसी तरीके से मैंने आज सब्ज़ी को बनाया है, कम तेल में, कम मसालों में। तो इधर मैं रोटी बना रही हूँ। रोटी बना के पहले मैं इन लोगों को दे दूँगी, ये लोग खा लेंगे, फिर उसके बाद में डब्बा जाएगा। तो मैं जल्दी जल्दी से रोटी बना रही हूँ और मेरा चिमटा भी टूट चुका है, तो मैं इसी पकड़ से ही रोटी सेक ले रही हूँ और सेक भी जा रहे हैं। तो ये हार्दिक का खाना हो गया। तो और ये साक्क्षी खा रही है, इसका भी हो रहा है, पर अच्छे से नहीं खा रही है। पर क्या करें, जब तक ठीक नहीं होती ऐसे ही खाना पड़ेगा। अगर तेल मसाला खाएगी तो अच्छे से जल्दी नहीं ठीक हो पाएगी। और ये मैं डब्बा लगा रही हूँ साक्क्षी पापा के लिए। तो मैंने सब्ज़ी डाल दी है एक डब्बे में और इन दोनों डब्बे में रोटी, चार से पाँच रोटी जाएगी। तो मैं रोटी लगा दे रही हूँ और सिल्वर फोल्ड हमारे पास है तो मैं उसी में रैप करके दे रही हूँ। काफ़ी देर तक ये गर्म भी रहेगी और मुलायम भी रहेगी। अगर सिल्वर फोल्ड नहीं रहेगा तो मैं पेपर में या कापी के पेज में उसमें फाड़ के रखती हूँ, ऐसे नहीं रखती, रोटी गीली हो जाती है। तो सुबह में मैंने इनको दलिया दे दिया था, इसलिए कि दोपहर तक पेट भरा रहता है दलिया खाने से। तो ये डब्बा मेरा तैयार हो चुका है, अब हार्दिक लेके जाएगा। तो अभी हमारा दोपहर का सारा काम हो चुका है।
डब्बा भी चला गया, हार्दिक लेके गया और अभी मैं जा रही हूँ दोपहर का लंच करने। लंच इसलिए जल्दी करने जा रही हूँ, नहीं तो दो ढाई बजे होता था और सुबह में नाश्ता नहीं हुआ है, इसलिए अगर कुछ नाश्ता हो जाता है तो दोपहर का खाना देर से खाती हूँ। फिर भी अभी डेढ़ बज चुके हैं तो इतने समय तो खा लेना लेना चाहिए। मैं अब जा रही हूँ खाना खाने और बच्चे खा चुके हैं, इनके पापा का भी डब्बा जा चुका है। तो चलिए मिलते हैं खाना पीना खा के थोड़ी देर से। तो आइए आप लोग भी खा लीजिए। और ये रही मेरी थाली, चावल, सब्ज़ी, रोटी। तो ये हमारा हो गया दोपहर का लंच। तो मैं और हार्दिक ये साक्षी भी थी वो साइड पे तो हम लोग बातें कर रहे थे। पर आज सुबह सुबह साक्षी की वजह से बहुत ही ज़्यादा मुझे डांट खानी पड़ी कि अच्छे से इसका ध्यान रखो, इसको तेल मसाला नहीं खाने दो। तो बस ऐसे ही हम लोग बैठे थे, बातें कर रहे थे। और बस आज का यही हमारा था रूटीन और हर दिन का अलग अलग रहता है। तो आज का रूटीन यही था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कैसा लगा रहा हमारा ब्लॉग आज का तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। और देखिए हार्दिक क्या शैतानी कर रहा है, न सोएगा न सोने देगा और वो फ़ैन बना रहा है। हो गया तुम्हारा फ़ैन बन गया, तैयार हो गया है।
अभी नहीं।
देखिए उठाओ दिखाओ। उठाओ। चला के दिखाओ, चला के दिखाओ।
एक मिनट। तार लगाने स्टॉप करिए। अभी तो पूरा लेबल करना मम्मी जरा उठो। और बैठ जाओ।